इंडिया के Bio-geographical zones के बारे में अगर हम सोचें तो ये टोटल टेन जोन्स में डिवाइड किया गया है। ये टेन जोन्स अगर हम टॉप से देखें, इंडिया के मैप में टॉप से अगर देखें, उत्तरी भारत से देखें, तो ये ट्रांस हिमालयन रीजन से होते हुए हिमालयन रीजन पे आया है। और इस तरह से जब हम आगे जाते जाएँगे तो मैप में नाइन्थ नंबर का दिख रहा है आपको नॉर्थ ईस्टर्न इंडियन जोन्स और दसवें नंबर पे है इंडियन आइसलैंड। तो आइए इन दोनों के बारे में डिस्कस करते हैं। पहले हम डिस्कस करते हैं जो नौवें नंबर में स्थित है नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया जोन। नाम से ही क्लियर है, नॉर्थ में है और ईस्ट साइड में है। ये जो जोन है ये नॉर्दर्न ईस्टर्न साइड में है। यहाँ पर 5.2% ऑफ लैंड एरिया बनाता है ये इंडिया का। इंडिया का टोटल जो लैंड एरिया है उसमें 5.2% कंट्रीब्यूशन है नॉर्थ ईस्टर्न इंडियन जोन्स का। इन नॉर्थ इंडियन ईस्टर्न जोन्स में सेवन सिस्टर्स पूरे आते हैं और साथ में अरुणाचल प्रदेश आता है। सेवन सिस्टर्स जो बोल रही हूँ वो सेवन सिस्टर कौन कौन से स्टेट्स हैं? असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम और त्रिपुरा। ये सात स्टेट्स का जो समूह है इसको हम सेवन सिस्टर्स कहते हैं। सेवन सिस्टर्स के साथ में अरुणाचल प्रदेश भी है। इस तरह से यहाँ पर आठ स्टेट्स आते हैं। किसमें? नॉर्थ ईस्टर्न इंडियन जोन्स में। नॉर्थ ईस्टर्न इंडियन जोन्स अगर देखा जाए तो ये ईस्टर्न स्टेट्स और हिमालय के ईस्टर्न पार्ट से मिलकर के बना हुआ है। यहाँ पर छोटी-छोटी पहाड़ियां हैं। ये पहाड़ियां हैं Garo hills, Khasi Jaintia hills, Mizo hills, ऐसे बहुत सारी पहाड़ियों का सीरीज है, उससे मिलकर के बना है। और आसाम, मेघालय तो रेनफॉल के लिए वैसे भी फेमस है, भारत में सबसे अधिक वर्षा यहीं होती है। इस रीजन में इन पहाड़ियों के कारण बहुत ज्यादा वर्षा होती है, मानसून बहुत अच्छी है यहाँ पे। जब मानसून बहुत अच्छी है, हैवी रेनफॉल होता है, तो डेफिनेटली यहाँ जनजीवन भी बहुत अच्छा होगा। यहाँ पर बहुत ही रिच Biodiversity है, जैव विविधता यहाँ की बहुत अच्छी है, बहुत प्रचुर मात्रा में है। और यहाँ पर अगर फॉरेस्ट रीजन देखा जाए तो ट्रॉपिकल मॉइस्ट एवरग्रीन फॉरेस्ट मिलते हैं। बारिश होने के कारण मॉइस्ट है और एवरग्रीन फॉरेस्ट मिलते हैं यहाँ पे।
आसाम के क्षेत्र में जो फौना है, फौना इट मीन्स जो एनिमल्स का परसेंटेज है, वो 63 परसेंट मैमल्स यहाँ पाए जाते हैं। बहुत बड़ा परसेंटेज है यहाँ असम में। छोटे छोटे कार्निवोरस एनिमल भी पाए जाते हैं। कार्निवोरस मतलब फ्लैश ईटर एनिमल्स भी पाए जाते हैं, जिनको कि हम कंज्यूमर लेवल टू पे रखते हैं। एलिफेंट सबसे बड़ा जो पॉपुलेशन है, सबसे ज्यादा पॉपुलेटेड फॉर्म में जो जीव जंतु यहाँ हैं, उनमें एलिफेंट पाए जाते हैं यहाँ पे। तो इस तरह से नॉर्थन ईस्टर्न जोन वर्षा बहुत ज्यादा होती है, Biodiversity बहुत ज्यादा है, एट स्टेट्स आते हैं जिसमें सेवन सिस्टर प्लस अरुणाचल प्रदेश है। अब आते हैं दसवें नंबर के द्वीप समूह में। भारत का जो Bio-geographical मैप है उसके दसवें नंबर में आता है इंडियन आइसलैंड द्वीप समूह, जिसको हम साधारण शब्दों में द्वीप समूह बोलते हैं। ये द्वीप समूह जो है वो दो टाइप के द्वीप समूह है, दो जगह पर स्थित द्वीप समूह है। एक द्वीप समूह कहलाता है अंडमान निकोबार का, जो मैप में आपको बे ऑफ बंगाल के पास में दिख रहा है। इस अंडमान और निकोबार द्वीप समूह जो है ये टोटल 325 छोटे-छोटे आइसलैंड से बना हुआ समूह है, जिसको नाम दिया गया है अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह। और अगर हम अरेबियन सी के पास में देखें तो फिर से छोटे-छोटे आइसलैंड का बना हुआ एक समूह है। इस समूह को हम नाम दिए हैं लक्षद्वीप ग्रुप समूह या लक्षद्वीप ग्रुप ऑफ आइसलैंड। इस आइसलैंड में टोटल 36 छोटे-छोटे आइसलैंड्स आते हैं। तो इस तरह इंडियन आइसलैंड को अगर देखा जाए तो दो है Indian Iceland, Bay of Bengal में अंडमान और निकोबार, और इधर लक्षद्वीप साइड में, इधर अरेबियन सी में लक्षद्वीप है जिसमें 36 आइसलैंड्स आते हैं। ये आइसलैंड्स में फ्रेश वाटर की लेक्स हैं, स्ट्रीम्स हैं, बहुत वेरिएशन है वाटर में यहाँ पे, सॉल्ट मार्शेस भी हैं, मड फ्लैट्स भी हैं और डीप सी ट्रेंचेस भी हैं इन आइसलैंड्स में। आइसलैंड में अगर फॉरेस्ट सिस्टम देखा जाए तो यहाँ पर ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट आते हैं, ओपन वुडलैंड्स हैं और ग्रासेस हैं यहाँ पे। ग्रासेस में यहाँ पे सवाना ग्रास है, मैंग्रोव और कोस्टल लिटोरल फॉरेस्ट भी यहीं आते हैं, सी ग्रास, फ्रिंजिंग एंड यहाँ पर ऑफशोर कोरल रीफ्स बहुत ज्यादा है, कोरल रीफ्स की संख्या यहाँ बहुत ज्यादा है। अब जब कोरल रीफ्स है तो डेफिनेटली ये लोगों को पर्यटन के लिए अट्रैक्ट भी करता है।
अगर हम बायोटिक सेंस पे जाएं, बायोटिक रीजन पे देखें तो अंडमान और निकोबार में बहुत वैरायटी के फॉरेस्ट आते हैं। इस पे ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट भी है और मॉइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट भी है। मतलब यहाँ पर एवरग्रीन जिनके पत्ते कभी झड़ते नहीं है, एवरग्रीन रहते हैं, वैसे फॉरेस्ट भी है। अच्छा, एवरग्रीन के पीछे एक जो रियल फैक्ट है वो बता दूं, ऐसा नहीं कि इनके पत्ते कभी झड़ते नहीं है, इनके पत्ते रोटेशन में झड़ते हैं। तो हमको ऐसा लगता है कि प्लांट हर समय हरा है, एक साथ नहीं झड़ते हैं, कुछ कुछ पत्ते इनमें स्लॉट्स में झड़ते चले जाते हैं। इस टाइप से इनके प्लांट के लीफ का लाइफ साइकिल रहता है। लेकिन डेसिडुअस प्लांट कैसे रहते हैं, जो एक पर्टिकुलर मौसम आने के बाद अपने पूरे पत्ते झड़ा देते हैं, तो ऐसा लगता है कि प्लांट पूरा डेड हो गया, सिर्फ स्टेम दिख रहा है। और जैसे ही फेवरेबल कंडीशन आती है कुछ पंद्रह दिन महीने भर में, उनमें फिर से धीरे धीरे ग्रीन लीव्स आ जाती है। मैंग्रोव फॉरेस्ट भी है यहाँ पे। फ्लावरिंग की, फूलों की बहुत ज्यादा वेराइटी है, बहुत सारे प्लांट्स आते हैं यहाँ पे फूलों के। यहाँ पे फौना में अगर देखा जाए तो जायंट रबर क्रैब्स हैं, टर्टल हैं, बियर हैं, वाइल्ड बियर्स हैं और स्नेक्स आते हैं। लक्षद्वीप में जो है टर्टल, कोरल रीफ बना हुआ है लक्षद्वीप में, और यहाँ पर बहुत सारे ऑर्नामेंटल फिशेस हैं। तो ये इंडियन आइसलैंड का अंडमान और निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप ग्रुप समूह का ये बायोटिक डिस्क्रिप्शन। तो इस तरह से जो इंडिया में दस जैव जियोलॉजिकल विविधता वाले क्षेत्र हैं उनका हमने एक एक करके वर्णन किया जो इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा बनाए गए।